हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं लोकेश। एक बार आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube Channel Learning Adda पे। आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं, अ, IBPS PO question paper जो, अ, 2020, अ, first shift का पेपर है, डिस्कस करेंगे। अ, 3 तारीख को कौन-कौन से क्वेश्चन आपके पास पूछे गए और पेपर आपका रहेगा इंग्लिश का। देखेंगे अपन इंग्लिश के अंदर कौन से क्वेश्चन पूछे गए और एक फैकल्टी अप्रोच, अ, कैसी हो सकती है किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए इंग्लिश के अंदर, वो आज अपन डिस्कस करेंगे। चलिए डिस्कस करते हैं आज का पेपर। अ, डिस्कस करेंगे आपके पास। देखिए, सबसे पहले हालांकि, अ, पेपर को जब भी आप सॉल्व करो तो मेरे हिसाब से आपके पास एक पेपर का एनालिसिस करना आपको बहुत ज़रूरी होता है कि आपके पास कौन-कौन से क्वेश्चन दे रखे हैं और कैसे मेरे को उनको सॉल्व करना है। अ, अब अगर स्टूडेंट अगर चाहे कि सर मेरे पास इतना टाइम नहीं है और मैं इसको सॉल्व नहीं कर सकता या फिर, अ, इनके एनालिसिस में नहीं कर सकता, तो, अ, इश्यू कुछ नहीं है, बट फिर भी आई, आई थिंक एनालिसिस एक बार आपको कर लेना चाहिए ताकि आपको पता चल जाए कि कौन सा क्वेश्चन आपके पास पूछा गया है, ठीक है, और कौन से क्वेश्चन को सबसे पहले उठाना है। जैसे अगर अपन बात करें पहले क्वेश्चन की, क्वेश्चन आपके पास था, uh, in each of the, uh, questions given below a sentence is given with the three words, ठीक है, in bold. Okay, choose the option which gives the correct sequence of these words, uh, to make the sentence grammatically and contextually correct. अब देखिएगा, वैसे अगर देखा जाए तो आपके पास इंग्लिश में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो कॉन्टेक्चुअल कॉन्सेप्ट होता है, जहां पे एक सेंटेंस के अंदर कोई भी वर्ड अगर लगा रखा है तो क्या वो कॉन्टेक्चुअली सही है या फिर गलत, ये आपको देखना पड़ता है। तो देखते हैं क्वेश्चन कितने आपके पास, 1 2 4, मतलब 4 क्वेश्चन आपके पास है, कोई इश्यू नहीं। इन 4 क्वेश्चन को पहले आप सॉल्व कर सकते हो, कहीं प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि अगर आपका ग्रामेटिकल सॉरी, अगर आपके वोकैब के अंदर आपके कॉन्टेक्चुअल कॉन्सेप्ट थोड़े से अच्छे हैं तो यस आप इसका आंसर निकाल पाओगे। चलिए देखते हैं, इसके सेंटेंस आपके पास दे रखा है। सेंटेंस आपसे कह रखा है the role played by human right organisation in documenting and questioning state component and access is necessary functioning of civil society activism. करना कुछ नहीं, आपके पास ये 3 वर्ड आपके पास बोल्ड दे रखे हैं। अब आपको क्या नीचे दे रखे हैं आपके पास कुछ ऑप्शन, आपको करना ही है कि ये जो ऑप्शंस दे रखे हैं ये किस, किस पर्टिकुलर सीक्वेंस में आपके पास ये सारे वर्ड्स आ सकते हैं। जैसे सपोज आपके पास लिखा है बी, तो क्या ए की जगह पे यहाँ पे बी वाला वर्ड आ सकता है, दैट इज कंपोनेंट यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ। इसी तरीके से आपको क्या करना है, इन, अ, जो भी ऑप्शंस आपके पास दे रखे हैं इनमें से एक सही लगाना है। तो यहाँ पे अपन एक देखते हैं, सबसे पहले देखते हैं कौन सा आ सकता है। तो देखिएगा एक चीज तो श्योर है कि यहाँ पे दे रखा है डॉक्यूमेंटिंग और यहाँ पे दे रखा है फंक्शनिंग। अच्छा पकड़ेंगे कैसे, यहाँ पे दे रखा है क्वेश्चनिंग, तो यहाँ से सीधी सी बात पता चलती है कि यहाँ पे जो भी वर्ड आएगा वो मेरे पास आएगा क्या आईएनजी फॉर्म वाला ही आएगा। मतलब ये तो श्योर है कि अगर ये ए है और ये सी है तो पहला तो मेरा या तो ए रहेगा या फिर रहेगा सी। तो देखिएगा यहाँ पे देखते हैं ए और यहाँ पे देखते हैं सी। मुझे सिर्फ इतना देखना है कि इन दोनों में से कौन सा आ सकता है। अब एक, एक बार यहाँ पे एक काम करते हैं, फंक्शनिंग लगा के देखते हैं। अगर फंक्शनिंग मेरा वहां सेट हो जाता है, ठीक है, तब तो आपका आंसर रह जाएगा आपके पास ये, और फंक्शनिंग वहां सेट नहीं होता तो पॉसिबिलिटी होगी इसकी, जिसको अपन वन बाय वन चेक करेंगे कि सही होगा या नहीं, ठीक है। तो देखते हैं the role played by human right organisation in functioning and questioning state component and access is a necessary functioning of civil society activism ठीक है, ये आपके पास सेंटेंस दे रखा है, तो जहाँ तक मुझे लगता है इस सेंटेंस के अंदर देखिएगा क्वेश्चनिंग और उसको चलाना, डॉक्यूमेंटिंग करना नहीं, तो मेरे हिसाब से ज्यादा अच्छा आपके पास, सॉरी मेरे ध्यान से अगर देखेंगे तो देखिए इसने लिखा the role played by human rights organisation in the functioning and questioning, नहीं, पहले उसको बनाना और उसके ऊपर क्वेश्चन करना, मतलब डॉक्यूमेंटिंग एंड क्वेश्चनिंग। तो आपके पास जहाँ तक मुझे लगता है ए बिल्कुल सही है। अब देखिए ए अगर आपके पास बिल्कुल सही है तो पहली प्लेस तो ए रहेगी रहेगी, अब पीछे बचता है सी और बी। क्या सी और बी आपस में रिप्लेस हो सकते हैं? देखते हैं। And questioning state functioning and access is a necessary component of civil society activism. ये जो चीजें है वो क्या है? नेसेसरी कंपोनेंट है। तो एक बात श्योर है कि ये वर्ड दोनों आपस में क्या हो जाएँगे? रिप्लेस हो जाएँगे। और ये वर्ड अगर रिप्लेस हो जाएँगे तो मेरा करेक्ट आंसर जो आपके पास रहेगा वो क्या रहेगा? ई मेरा करेक्ट आंसर रहेगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि ये एक्चुअल में हुआ कैसे। ठीक है, कॉन्टेक्चुअल कॉन्सेप्ट अगर आप ध्यान से देखें तो कहीं ना कहीं आप अपने आंसर तक पहुँच सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन आपके पास कह रहा है the C the C and AG's observation in its divisible audit report relate to the denial of states financial in the share taxes pool. अब यहाँ पे अगर इसको ध्यान से देखें तो एक बात तो श्योर है कि कहीं ना कहीं यहाँ पे इसने लिखा है डिविजिबल ऑडिट रिपोर्ट, ये हो नहीं सकता क्योंकि ऑडिट रिपोर्ट जो होती है वो मेरी कैसी होती है? फाइनेंशियल होती है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिविजिबल डिविजिबल वर्ड आपके पास कॉन्टेक्चुअली यहाँ पे एग्जैक्ट रहेगा नहीं, तो यहाँ पे रहेगा फाइनेंशियल। तो देखिए बी रिप्लेस हो जाएगा ए से। अब ऑप्शन में देखिएगा बी रिप्लेस ए कहाँ से कहाँ हो रहा है, ठीक है, एक यहाँ हो रहा है, एक यहाँ हो रहा है, मतलब बाकी सब मेरे क्या हो गए? रॉन्ग हो गए। देखो नन ऑफ these की पॉसिबिलिटी है, बट इसको जब पढ़ेंगे तो अपने पास ये चीज क्लियर हो जाएगी। एक बार अपन एक काम करते हैं, बी ए सी लेते हैं, तो एक बार लेते हैं the C and AG's observation in its financial audit report relate to the denial of states states divisible, states divisible. क्या डिविजिबल मैं यहाँ लगा सकता हूँ? क्या डिविजिबल मैं यहाँ लगा सकता हूँ? ठीक है ना। अच्छा ये तो नहीं आएगा, बट मेरे पास ऑप्शन ये भी तो है कि इसको मैं यहाँ ले लूँ, ठीक है। डिविजिबल नहीं हो सकता, स्टेट शेयर हो सकता है। तो देखो होगा कि क्या कि ये जाएगा यहाँ पे, ये जाएगा यहाँ पे, और ये आएगा आपके पास यहाँ पे। मतलब आपके पास जो करेक्ट सीक्वेंस रहेगा वर्ड्स का वो रहेगा बी सी ए। जब आप इसको पढ़ के पूरा देखोगे तो कहीं ना कहीं कॉन्टेक्चुअल कॉन्सेप्ट आपके पास आ जाएगा। मैं एक बार पढ़ के आपको बता देता हूं। The C and AG's observation in its financial audit report relate to the denial of state's share in the divisible taxes pool ठीक है ना? तो यहाँ पे कहीं ना कहीं आपके पास कॉन्टेक्चुअल कॉन्सेप्ट एग्जैक्ट रह रहा है तो कहीं आंसर आपके पास रह जाएगा ई। चलते हैं और आगे। क्वेश्चन नंबर आपके पास रह जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री सेंटेंस आपसे कह रहा है many countries have chosen to ignore the connection between biodiversity and wellbeing have chosen and pursuit pursuit देखो यहाँ पे एक बात मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे हैव दे रखा है और यहाँ पे we three दे रखा है। चलो ठीक है, अब सेंटेंस को पूरा ध्यान से देखो। सेंटेंस को यहाँ से ध्यान से देखा तो यहाँ पे ये other part of the sentence और यहाँ से वापस शुरू हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे परस्यूट की जगह यहाँ पे आना क्या चाहिए, जो भी वर्ड आएगा वो we three की फॉर्म में आना चाहिए, क्योंकि इसके ठीक बाद में we three होना चाहिए। ये ग्रामर का कॉन्सेप्ट अपन लगा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए we three कहाँ पे है, we three इनमें से आपके पास ये दिखाई दे रहा है डिप्लेटेड, डिप्लेटेड मतलब पूरा खत्म कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा ए जो है वो रिप्लेस हो जाएगा सी से, ठीक है। तो सी होगा मेरा पहला। देखो ऑप्शन में जब ध्यान से देखेंगे तो सी मेरा पहला या तो यहाँ पे है या फिर यहाँ पे है, या तो है सी ए बी या फिर रहेगा सी बी ए, ठीक है। एक बार इसको लगा के देख लेते हैं। इसने कहा है many countries have chosen to ignore the connection between biodiversity and biodiversity and wellbeing and depleted ecological capital in pursuit of financial prosperity. तो एक बात यहाँ पे ये भी श्योर होगी, परस्यूट जो है वो ये दोनों भी आपस में आपके पास क्या हो जाएंगे, रिप्लेस हो जाएंगे। तो पहला रहेगा सी, दूसरा रहेगा ए और तीसरा रहेगा B. Correct answer will be option B. चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास दे रखा है Gandhi's repeated thought on service to all human beings. Gandhi's repeated thought on service to all human beings from all traditions of emphasis was the essence of his non violent democratic theory. ये एक्चुअल में सेंटेंस पूरा है, इसको थोड़ा आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो from all tradition of emphasis, अब देखिए गांधी जी का रिपीट थॉट क्या ये सही रहेगा? अगर सेंटेंस को ध्यान से देखिए तो इसको अगर ऑप्शन से करें तो आप क्या कर सकते हो, देखो जहां तक मुझे लगता है ये जो थॉट वर्ड है, ठीक है, वो रिप्लेस हो जाएगा आपके पास, रिप्लेस हो जाएगा आपके पास बी से, ठीक है। अब बी मेरा पहला आ गया ऑप्शन में, देखो बी मेरा पहला कहां पे है, बी मेरा पहला कहां पे है, बी मेरा पहला आपके पास ऑप्शन डी में है, ठीक है। अब देखो ये तीनों मेरे पॉसिबल आंसर्स नहीं हो सकते, ऑप्शन से मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं, तो डी मेरा पॉसिबल आंसर हो सकता है, बचा मेरे पास नन ऑफ दिस, तो एक बार इसको पढ़ के देख लेते हैं, ठीक है। पहले मेरे को बी लेना, देखना गांधी इज रिपीटेड एम्फेसिस। अच्छा ये रिपीटेड एम्फेसिस ही मैंने यहाँ पे क्यों लिखा, क्योंकि वो अपनी बात पे जोर दे रहे, दे रहे हैं, ठीक है ना। एक ही चीज पे वो कह रहे हैं कि Gandhi is repeated emphasis on the service to all human being, ठीक है, हर ह्यूमन बींग को सर्विस देना या फिर हाँ उनके कल्याण के लिए बात करना, ठीक है। From all traditions of Of thought was the essence of his, मतलब एसेंस मतलब मेन जो उनके थॉट था, मेन जो उनकी थीम थी वो ये थी नॉन वायलेंट डेमोक्रेटिक थ्योरी के ऊपर। तो करेक्ट आंसर आपके पास जो रह जाएगा वो क्या रह जाएगा, D option will be correct according to the context. चलते आगे, नेक्स्ट आपके पास जो दे रखा है क्वेश्चन नंबर देखेंगे। अच्छा ये क्वेश्चन कौन सा है पहले इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। Which of the following phrase word from the option A B C D given below each sentence should replace. Okay, ये जो क्वेश्चन आपके पास है वो क्या है, फ्रेज रिप्लेसमेंट का क्वेश्चन है। और फ्रेज रिप्लेसमेंट के क्वेश्चन में अगेन आपके पास काम क्या लगेगी, ग्रामर काम लगेगी। ठीक है, इसको थोड़ा ध्यान से देख लेते हैं कि इसने बोला है the truck had assumingly collide with car, तो आपको इसको रिप्लेस करना है। अब देखो सबसे पहले ये देखते हैं कि नो करेक्शन नो रिप्लेसमेंट यहाँ पे आ सकता है नहीं आ सकता है। यहाँ पे अगर हेड है तो मुझे पता है कि इसके ठीक बाद में we three आना चाहिए। देखो यहाँ पे कॉलाइड है तो हो ही नहीं सकता, ये कॉलाइडेड होना चाहिए। ठीक है, अकस्मात जो टक्कर लगती है, अचानक जो टक्कर लगती है उसके लिए कॉलिजन वर्ड यूज करते हैं अपन, तो कॉलाइडेड इज द वर्ड. तो हेड के बाद में we three आना चाहिए। अब मुझे सिर्फ ये देखना है कहाँ we three है। देखो we three में ये पॉसिबल आंसर हो सकता है, ये पॉसिबल आंसर हो सकता है, रिसीव्ड हो तो सकता है, ठीक है ना, बट देखेंगे एक बार मिशैप ये हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। तो अब अगर ध्यान से देखें तो देखिएगा a truck had evidently collided with a car, yes हो सकता है possible answer. Consequently met, met with car नहीं हो सकता, मेट विद एक्सीडेंट होता तो हो सकता, तो ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। और वर्चुअली रिसीव्ड इम्पॉसिबल, तो करेक्ट आंसर आपके पास कौन सा रहा, आंसर आपके पास रहेगा ए, एविडेंटली कॉलाइडेड, हेड के साथ we three, ये अपने छोटा सा लॉजिक लगाया। चलते थोड़ा और आगे। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन नंबर दे रखा है the politicians makes vague promise about tax cuts, ठीक है ना, वेग बोलते हैं अनक्लियर, जो स्पष्ट ना हो, ठीक है ना, ऐसे कुछ प्रॉमिस किए होंगे जो धुंधले हो, ठीक है ना। तो देखिए इसमें अपन देखते हैं हैज प्रोमिसेस। अब यहाँ पे अपने पास एक इश्यू आ रहा है कि वेग प्रॉमिस जो है ना यहाँ कट जाएगा, मतलब ये मेरा आंसर नहीं हो सकता, ठीक है। रिकॉल पॉलिसीज हो नहीं सकता, ठीक है। शुड कॉन्फ्लिक्ट प्रोमिसेस नहीं हो सकता, करेक्ट आंसर मेड। अच्छा मेड क्यों आएगा, सेंटेंस पास्ट में जा रहा है, ठीक है। आपके पास सही आंसर जो रह जाएगा वो कौन सा रह जाएगा, उन्होंने किए थे, इसका मतलब ये हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर आपके पास जो रह जाएगा वो कौन सा रह जाएगा, सी रह जाएगा। चलिए चलते आगे, क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन आपके पास कह रहा है student feel autonomous when they are able to willing engage time and energy to their study. जब वो अपनी, अपनी इच्छा से टाइम और एनर्जी एंगेज करे कहाँ पे, स्टडी के अंदर, ठीक है ना। अब देखिएगा students feel autonomous when they are able to willing engage, नहीं, एबल टू एंगेज विलिंगली, अगर ऐसा कुछ होता तो मेरे पास आंसर हो सकता था। कॉपरेट वर्ड यहाँ पे प्रॉपर है नहीं, ठीक है। अब देखो मैं यहाँ पे इसका लॉजिक क्या लगा और इसको समझ लेना। टू के बाद में अपने पास आना चाहिए वीवियन और विलिंगली एक एडवर्ब हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे अगर अपन ध्यान, रेडिली डिवोटेड, विलिंगली डिवोट, अगर ये जनरल वे में बात हो रही है जो कि यहाँ से देखा जा सकता है, तो इसका आंसर आपके पास क्या रहेगा? विलिंगली डिवोट, मतलब अपना टाइम और एनर्जी वहाँ पे क्या करे, डिवोट, पूरा समर्पित करे, ये अपन कह सकते हैं। चलिए चलते हैं आगे। Question number eight, eight to twelve आपके पास क्वेश्चन जो दे रखा है ये क्या है? In each of the question given below a sentence has been divided into five parts. Okay, rearrange the parts of the sentence to make a grammatical correct and contextually meaningful sentence. कुछ नहीं है, ये आपके पास है सेंटेंस रीअरेंजमेंट, ठीक है, फ्रेज रीअरेंजमेंट इसको कहा जा सकता है, जहाँ पे कॉन्सेप्ट आपसे कहता है कि आपके पास एक सेंटेंस दे रखा होता है, उस सेंटेंस को ऐसे पार्ट में बांट दिया जाता है और इनको ऐसे रैंडमली कहीं पे भी लिख लिया जाता है और आपसे पूछा जाता है कि ये सही सेंटेंस एक्चुअल में क्या था। तो अब ये आपके पास पूरा सेंटेंस है, आपको इस पूरे सेंटेंस को पढ़ के बताना है कि इसका सही सीक्वेंस क्या आ सकता है। अब देखिएगा, ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपके पास जरूरत जो पड़ती है वो किसकी पड़ती है पता है? अगर आपको पेयरिंग करना आता है, ठीक है, ये बहुत अच्छी हेल्प आपके लिए हो सकती है, ठीक है, उसमें ग्रामर के कॉन्सेप्ट थोड़े बहुत काम लगते हैं और रीडिंग स्किल आपकी काम लगती है। देखिए इसको मैं सॉल्व करता हूं। इसने लिखा है, सबसे पहले देखो ऑप्शन से इसको सॉल्व कर लो। इसने बोला ई सी नो रिप्लेसमेंट, अभी इसको छोड़ते हैं, बी डी, ठीक है। तो क्या पहला ई हो सकता है? ई पहला नहीं हो सकता क्योंकि शुरुआत टू से हो रखी है, ठीक है, टू एज ए सब्जेक्ट ये रिप्रेजेंट कभी कर नहीं सकता, तो I don't think इसका आंसर ये रहेगा। एक बार देखते हैं क्या सी हो सकता है। सी में इसने बोला as many as three two two seven new COVID nineteen case were reported, reported, okay ठीक है, सी मेरा पॉसिबल हो सकता है, हो सकता है एज मैंने ऐसे सेंटेंस की शुरुआत की हो और उसके बाद में आगे चलाओ। बी, बी में नहीं, इन द कैपिटल नहीं हो सकता, अदर पार्ट पहले नहीं लगा, ध्यान रखना, बी नहीं हो सकता तो इसको हटा दीजिएगा। फिर डी लेते हैं, डी में इसने लिखा है the total number of case, सीधा शुरू नहीं हो सकता, तो करेक्ट आंसर हो सकता है ये हो। एक बार मैं इसको पूरा पढ़ के देख लेता हूँ मेरा आंसर है या नहीं है। अच्छा एक बात और, according to a health bulletin released by Delhi government, ठीक है ना, तो ई का रिलेशन किसके साथ है? ए के साथ है, तो ये मैंने एक पेयर बना लिया, ठीक है। एक बात और, as many as three two two seven new COVID nineteen case were reported to the total number of cases, या फिर reported in the capital in the, uh, past 24 hours taking to this, taking to the total number of cases to, ये भी तो हो सकता है। तो करेक्ट सीक्वेंस मेरे पास जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? C B D E A, ठीक है, पहले सी रहेगा रिपोर्टेड, ठीक है, फिर कैपिटल के अंदर पास्ट 24 आवर्स, ठीक है ना, taking to the total number of cases to, ठीक है, जितने भी केस थे 24 आवर्स में वो इतने हो गए, ठीक है ना। और ये चीज किसके द्वारा की गई? Health bulletin release by Delhi government. तो करेक्ट आपका आंसर आपके पास क्या हो जाएगा? B, B will be your correct answer, जहां पे सीक्वेंस आपके पास कुछ ऐसा रहेगा। चलिए चलते आगे, ये थोड़ा आपके पास तो आपको समझना पड़ेगा इसको, ठीक है। ग्रामर के कुछ कॉन्सेप्ट अगर आप लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, रीडिंग स्किल काम लग सकते हो, ठीक है। ऑप्शन से भी अगर इसको चाहो तो कर सकते हो, कहीं इश्यू नहीं है, आराम से हो जाएगा।
चलिएगा चलते हैं आगे। Next question number nine, the Delhi High Court allowed yes the CBI and ED's appeal former telecom minister A Raja and others for an early hearing on its leave to appeal against the 2G case verdict acquitting. अब देखो यहाँ पे 2G केस वर्डिक्ट कौन थे? सीबीआई, ईडी, सॉरी, यहाँ पे अपन एक सीक्वेंस बना रहे, देखो ई का सीधा सा रिलेशन आपके पास जो हो जाएगा वो किसके साथ हो जाएगा? सी, क्योंकि against the 2G case verdict acquitting जिसके अंदर ए राजा एंड अदर्स हो गए, तो देखिए ई का रिलेशन सी के साथ, ऑप्शन देखो ई का रिलेशन सी के साथ कहा है, क्या बात, आंसर जो निकला उसमें भी आपके पास तीन ऑप्शन ऐसे निकल के आए जहां पे ई का, ई का पेयर बन रहा है सी के साथ, कोई इश्यू नहीं है, कोई बात नहीं, इस पेयर को छोड़ते दूसरा पेयर बनाते हैं। अब एक बात मैं यहाँ पे बता दूं, यहाँ पे अगेंस्ट दे रखा है तो जाहिर सी बात है इसके आगे वाला वर्ड कौन सा होगा? अपील। अब अपील दो जगह, या तो यहाँ पे या फिर यहाँ पे, ठीक है। तो देखिए या तो बी का रिलेशन हो सकता है मेरे पास ई के साथ, या फिर मेरे पास हो सकता है डी का रिलेशन ई के साथ, ठीक है। तो देखिएगा एक बार यहाँ पे अपन एक काम करते हैं, इसको पढ़ के देखते हैं, क्योंकि बी का रिलेशन ई के साथ यहाँ पे है और ये नहीं हुआ तो मेरा आंसर पक्का यही रहेगा, ठीक है। पढ़ के देखते हैं। पहला डी हो ही नहीं सकता क्योंकि शुरुआत इसने फॉर से कर रखी है जो हो नहीं सकता। तो जहां तक मुझे लगता है मेरा करेक्ट आंसर जो आपके पास रहेगा वो कौन सा होगा? ए। एक बार मैं पढ़ के देखता हूं। इसने लिखा था Delhi High Court allowed the CBI and ED's appeal for an early hearing on its leave to appeal against, yes, the 2G cases verdict acquitting the CBI and, uh, sorry, former telecom minister A Raja and others. तो करेक्ट आंसर आपके पास जो रह जाएगा वो कौन सा रह जाएगा? A will be your correct answer. चलिए चलते आगे। Next question number ten. Question number ten आपसे कह रहा है इंटेंसिफाई। ओके देखो इसको ऑप्शन से ही करते हैं। ऑप्शन से कैसे करेंगे? सबसे पहले अपन चलेंगे सी प्रोटेस्ट, ठीक है। क्या सीधा सेंटेंस की शुरुआत इससे हो सकती है? नहीं हो सकती, मेरा आंसर हो ही नहीं सकता, ठीक है। आगे चलते हैं D farmer outfits announced, okay, announce that they would, okay, protest and the social boycott of political leaders. पर किस चीज का प्रोटेस्ट? इसमें इसने दे रखा है रेल रोको। हाँ ये हो सकता है कि अगर यहां से अपन पढ़े, शुरुआत आपके पास दे रखी होगी, डी पहला हो गया, फार्मर आउटफिट्स, आउटफिट्स अनाउंस्ड, ठीक है, दैट दे वुड, और यहाँ पे ए दे रखा है, सॉरी मेरी मिस्टेक हो गई, यहाँ पे ए दे रखा है इंटेंसिफाई देयर एजिटेशन, यस हो सकता है। देखो कैसे, फार्मर नाउन, ठीक है, उसके लिए प्रोनाउन, उसके लिए फिर से प्रोनाउन, सीक्वेंस बन रहा है, तो हो सकता है मेरे पॉसिबल आंसर ये हो, ठीक है। एक बार इसको पूरा पढ़ लेते हैं। Farmer outfits announce that they would intensify their agitation from October one, October first, ठीक है ना।
Which will include an indefinite rail roko protest. Yes, इसका रिलेशन इसके साथ आपके पास बन गया, तो करेक्ट आंसर आपके पास जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? C. C will be your correct answer. ठीक है, चलते आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपके पास दे रखा है, Maharashtra governor issued a notice notification that. Okay, सबसे पहले ए को देखते हैं, हाँ ए मेरा पहला हो सकता है। फिर उसके बाद में C, notification that forest dwelling family families to नहीं हो सकता, मतलब ये मेरा आंसर नहीं हो सकता। Forest dwelling families to will हो ही नहीं सकता, क्योंकि टू के साथ विल हेल्पिंग वर्ब कैसे हो सकती है, नॉट पॉसिबल। ठीक है, फिर डी बिल्ड हाउस सीधी वर्ब के साथ शुरू हो ही नहीं सकता, नहीं हो सकता। फिर देखते हैं बी, बी में इसने दे रखा है विल, हो ही नहीं सकता, तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या हो जाएगा, नो अरेंजमेंट रिक्वायर्ड। मतलब आप इसको पूरा पढ़ लीजिएगा, सीक्वेंस जो आपके पास दे रखा है बिल्कुल सही दे रखा है, इससे हो पाए तो अच्छी बात है, नहीं तो देखो टू के ठीक बाद में वी वन होता है, यहाँ पे वी वन है ना बिल्ड, तो करेक्ट आंसर आपके पास यही तो रहा, रहेगा, नो अरेंजमेंट रीअरेंजमेंट रिक्वायर्ड। इस क्वेश्चन में आपके पास किसी प्रकार के अरेंजमेंट की जरूरत आई डोंट थिंक है। चलिए चलते आगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ट्वेल्व आपसे कह रहा है, ट्वेल्व आपसे कह रहा है, अ, सबसे पहले ए ऑफ से सेंटेंस की शुरू हो नहीं सकता, मतलब ये मेरा हो ही नहीं सकता, पहला हो गया गलत। ठीक है, फिर देखते हैं सी, सी में इसने देखा द रियलिटी दैट द नहीं हो सकता। ठीक है, एक बात ध्यान रखिएगा, क्या कोई सीक्वेंस बन रहा है क्या? Movement itself is a result of, yes, मतलब डी का सीक्वेंस जो है ए के साथ है, डी का सीक्वेंस ए के साथ कहाँ पे है? एक ऑप्शन दूसरा ऑप्शन। ठीक है, चलो कोई बात नहीं, इसको पढ़ के देख लेते हैं। पहला देखते हैं, क्या डी पहला हो सकता है? Movement itself is a result of the failure of due process, process me to are नहीं हो सकता, तो करेक्ट आंसर आपके पास जो रहेगा वो कौन सा रहेगा? डी। अच्छा, अ, इसको करने के बाद भी सीधा आंसर नहीं लगा देना, एक बार नो रीअरेंजमेंट लिखा हुआ है तो इसलिए ज्यादा बेटर है कि आप क्या करोगे, एक बार इसको पढ़ लोगे। देखिए पढ़ के देखते हैं। The controversy surrounding me too are complicated by the reality that the movement itself is a result of, बिल्कुल सही। करेक्ट आंसर आपके पास जो रह जाएगा वो कौन सा रह जाएगा? D will be your correct answer. तो देखिएगा, अभी तक आपने देखा इस सेशन का पहला पार्ट, जहां पे मैंने आपके सामने कुछ, अ, क्वेश्चंस आपके पास रखे हैं IBPS PO prelims 2020 के। अब अपने पास बचते हैं कुछ, अ, दो से तीन क्वेश्चन अपने पास और बचते हैं। दैट इज आपके पास एक पैसेज का क्वेश्चन बनता है, क्लोज टेस्ट का, अ, क्लोज टेस्ट का क्वेश्चन बनता है, और बनता है आपके पास एक एरर का क्वेश्चन। तो ये सारे के सारे क्वेश्चन अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आई होप आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए प्लीज़ बने रहेगा हमारे साथ। Thank you very much.